हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, आज तारीख है 31 दिसंबर 2018 और मैं होऊंगा, ये जब वीडियो अपलोड होगी तब मैं canada पहुंच चुका हूँगा अपने किचनर एरिया में। तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ मेरा जो experience था, visa experience. वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, तो अगर आपने वीडियो देखनी है तो पूरी देखिएगा, नहीं तो स्किप कर दीजिएगा, वो आपकी मर्जी होगी। तो गाइस, मैंने फ़ाइल अप्लाई की थी अपनी अगस्त को। अगस्त को फाइलिंग प्रोसीजर स्टार्ट किया था। फाइलिंग प्रोसीजर क्या था उसमें सबसे पहले मैंने अपनी मार्च में आइल्स कंप्लीट की थी, जिसमें मेरे ओवरऑल 6.5 बैंड्स आए थे। ग्रेजुएशन के लिए मैंने अप्लाई किया था, पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए, और मैंने BCA की हुई है, bachelor of computer application, Arya college से, जो लुधियाना में है। तो उसके बाद क्या हुआ, तो मैं AECC गया, पहले मैं IDP गया फ़ाइल अप्लाई करने के लिए, बट उन्होंने बहुत डिले कर दिया। जो AECC वाले थे तो उन्होंने मेरी बहुत हेल्प की और वो बहुत फ्री ऑफ कॉस्ट था। तो जो एजेंट्स होते हैं आपको चूज़ करना होता है जो पैसे प्रोसेसिंग फ़ीस ना ले, क्योंकि प्रोसेसिंग फ़ीस उनकी लेनी बनती नहीं है, क्योंकि उन्हें ऑटोमेटिकली कमीशन आ जाता है उस कॉलेज से। तो मैंने अप्लाई किया अगस्त में सारा, मतलब मेरी फाइलिंग फ़ीस वगैरह, सबसे पहले ऑफ़र लेटर अप्लाई की, अगस्त में आई ऑफ़र लेटर, 1-2 वीक में आ गई थी। फिर मैंने उसके बाद ऑफ़र लेटर के बाद क्या आता है, फ़ीस पे की थी। फ़ीस पे करके, फ़ीस मैंने कैसे पे की, आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो आप बैंक के थ्रू ट्रांसफ़र कर दो फ़ीस, या आप फ्लाई वायर एक अकाउंट है, ऑनलाइन अकाउंट है, उसके थ्रू कर दो, आपकी मर्जी है कैसे आप फ़ीस कर सकते हो। तो मैंने अपनी एक साल की फ़ीस ट्रांसफ़र की थी, $14,600 था, तो वो मतलब एक साल की फ़ीस होगी। तो इतनी फ़ीस थी शायद मेरी, ओवरऑल थी मे बी, मुझे याद नहीं, बट $10,500 GIC थी, 14 से 15 लाख रुपए था टोटल। तो फ़ीस पे की, फिर GIC पे की, मेडिकल कराया अपना अपोलो हॉस्पिटल से, 5,000 का हो गया। तो अभी तो मैं इंडिया में हूँ, बट ये वीडियो तो मैं शेड्यूल्ड पे लगा दूंगा और बहुत सारी वीडियोस लगा दूंगा, ताकि जब मैं canada पहुंच जाऊं और मैं अभी ये वीडियोस अपलोड कर दूं आराम से, फिर आप देखो कि मैं अभी इंडिया में हूँ और आपको बहुत सारे टॉपिक्स मिल जाए इंडिया, मतलब मैं पहले ही बना के रखूँ ताकि आपको हेल्प भी हो जाए। मुझे पता है कि मैं जब वहाँ जाऊँगा तो मुझे टाइम नहीं लगेगा वीडियो बनाने के लिए, इसलिए मैंने Priyanshu vlogs चैनल इसीलिए स्टार्ट किया था ताकि मैं अपने दिल की बातें आपको शेयर कर सकूँ, मेरा जो visa की स्टोरी आपको मैं बता सकूँ। जो मेरा visa था ना, 20 डेज़ में आ गया था।
मैंने 18 अक्टूबर को अप्लाई किया था, 8 नवंबर को आ गया था। 8 नवंबर को दिवाली वाले दिन रात को आ गया था। तो उसके बाद आपने मेरी priyanshu vlogs पे एक वीडियो देखना जहाँ मैं चंडीगढ़ गया था इलांटे मॉल में। इलांटे ऑफिस होता है वहाँ पे, इलांटे ऑफिस में वहाँ पे प्रोसीजर होता है कि आपको जाना पड़ता है अप्लाई करने के लिए। आपको ना एक मेल आती है गवर्नमेंट ऑफ canada की तरफ से, immigration ऑफ canada की, your decision has been made. आप वो फॉर्म लेके जाओगे और पासपोर्ट लेके जाओगे अपना, तो वो पासपोर्ट पे वो प्रिंट करके देंगे। तो उसमें टाइम मुझे लगा था, मैंने 14 को दिया, 14 नवंबर को। 14 नवंबर को इसलिए क्योंकि 8 को visa आया था, बट थोड़ा काम चल रहा था तो मेरे जो एजेंट थे वो भी थोड़ा एजेंट थे ना, वो वहाँ चले गए थे, अपने काम वेकेशंस पे चले गए थे। But they were very helpful, बहुत हेल्प की मेरी। और मैं आपको बहुत सारी स्टोरीज बताऊंगा अपनी। थोड़ा <laughs> ठंड भी बहुत है यहाँ पे, दिसंबर चल रहा है ना, कल न्यू ईयर है और इसलिए तो वहाँ मैंने अप्लाई किया था। तो फिर मेरा 16 को आ गया। 16 को पासपोर्ट मैंने फिर जाके लिया अपना, तो मेरा visa आ गया। <laughs> ज़्यादा ही छोटी स्टोरी थी ना, बट मैंने स्क्रिप्टेड नहीं किया था। तो पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूँ visa जब भी आप अप्लाई करते हो स्टूडेंट visa के लिए, प्रिकॉशंस बता देता हूँ, ध्यान से सुनना, ठीक है। सबसे पहले आपका एक विज़न होना चाहिए। विज़न मतलब कि कौन से कॉलेज में जाना है, ठीक है। अगर आपका विज़न सही रहेगा ना, तब आप आराम से उस कॉलेज का फीस स्ट्रक्चर, एरिया, वहाँ पे पीआर मिल सकती है। और कॉलेज का एक नंबर होता है, वो नंबर लाइक लाइसेंस होता है, वो ऑफिशियल कॉलेज है। कई छोटे छोटे कॉलेजेस होते हैं, उस कॉलेज में बिल्कुल मत जाना क्योंकि उस कॉलेज में आपको वर्क परमिट मिलेगी नहीं, मिलेगा आपको घंटा। तो आपको ऐसे कॉलेजेस में जाना है जहाँ पे आपको वर्क परमिट भी मिल जाए। मेरा जो 2 साल का कोर्स है और 3 साल का वर्क परमिट है, उसके बाद मेरा web design and development Conestoga college है, ठीक है। जो भी मेरा दोस्त वीडियो देख रहा है, मई इंटेक में आ जाए, मिल ले मुझसे, क्योंकि मेरे 6 अप्रैल की फ़्लाइट है। तो 6 अप्रैल की फ़्लाइट है, 7 अप्रैल को मैं हूँगा canada में। तो होप सो मैं अपना vlog भी डालूँगा Canada to India, India to Canada, from Punjab to Canada. बहुत सारे लोग देखेंगे, मुझे पता है बहुत सारे लोग देखेंगे। तभी मैंने ये सोचा कि क्यों ना मैं इंडिया में रह के 3 महीने पड़े, अभी जनवरी फरवरी मार्च, 6 अप्रैल को मेरी फ़्लाइट है, क्यों ना मैं ये 3 महीने में सारी वीडियोस बना लूँ और आपके साथ अपने सारे experience शेयर करूँ, जिससे मुझे अगर कोई प्रॉब्लम आई हो तो वो गलती आप ना कर सके, ठीक है। मैं बहुत सारी वीडियोस लाने वाला हूँ। मैं हफ्ते में 2-3 वीडियोस अपलोड करूँगा और उसके टाइमिंग मैं 8 बजे रख देता हूँ। हर दो दिन में एक वीडियो अपलोड करूँगा। तो अगर आपको कोई क्वेरी होती है तो मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा, मुझे कोई शर्म नहीं आएगी कमेंट का रिप्लाई देने में और उस कमेंट पे वीडियो बनाने के लिए। और मैं हफ्ते में एक बार लाइव तो ज़रूर आऊँगा। लाइव सेशन इसलिए रखूँगा क्योंकि बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होती है कि कौन सा कोर्स है, कितनी फ़ीस है, कैसे जाए, कौन से एजेंट से मिले, कितने रुपए देने हैं, फ़ीस कैसे होगी, 1 ईयर की भरनी है कि 6 मंथ्स की भरनी है, GIC कैसे भरी, वो होता क्या है, बहुत सारी चीज़ें, बहुत ज़्यादा सारी चीज़ें हैं। सो अगर आप पहले सोच रहे हो करने के, जाने के, बाहर जाने की, तो मैं आपको अच्छी सी गाइडेंस दे सकता हूँ। सो गाइस प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को अगर अच्छी लगे, visa experience तो माना कि छोटा है पर visa experience अच्छा लगे तो ज़रूर वीडियो को शेयर करिएगा। Thank you so much guys, have a nice day, bye bye, take care.